Hello friends and dear student, Sharda Sadan के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। हमारा reproduction का जो चैप्टर चल रहा था उसी को लेकर हम आज आगे कुछ टॉपिक यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं, उन पे डिस्कस करेंगे, तो इनको समझते हैं। चलो हम देखें, यहाँ पे कुछ टॉपिक है। ये जो टॉपिक है the part of the reproduction in male reproductive system, ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पार्ट हैं और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के ये जो पार्ट है इनको हम डिस्कस करते हैं। यहाँ पे seminiferous tubules, epididymis, vas deferens, ejaculatory duct, urethra, penis. इसको आप कहोगे शुक्रजनन नलिका। हिंदी में क्या कहोगे आप इसको? शुक्रजनन नलिका, ठीक है, शुक्र जनन नलिका। इसको आप कहोगे अधिवर्षण। इसको आप कहोगे शुक्रवाहिनी। इसको आप कहोगे स्खलन वाहिनी। इसको आप कहोगे मूत्र मार्ग और इसको शिश्न। तो ये जो पार्ट हैं इन पे हम डिस्कस करेंगे। ये सारे जो पार्ट हैं वो काउंट होते हैं सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स में। सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स के ये पार्ट हैं, इनको हम डिस्कस करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं सेमनीफेरस ट्यूबुल्स की। देखिए, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स या शुक्र जनन नलिका। देखो, शुक्र जनन नलिका का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इस मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर। अब आप इनकी लोकेशन बताओगे तो इनकी जो लोकेशन है वो आपको पता है कि ये जो शुक्र जनन नलिकाएं हैं ये वर्षण पालियों में पाई जाती हैं। कहाँ पाई जाती हैं? और इनकी संख्या दो से तीन तक होती है वर्षण पालियों में। वर्षण पालियों में पाई जाती हैं, दो से तीन तक होती हैं। अगर हम कट सेक्शन लेकर देखें वहां से, तो जैसे तीन शुक्रजनन नलिका ऐसे हैं, तीन शुक्रजनन नलिका, इनका कट सेक्शन ले लेके देखें तो बाहर से आपको एक सर्कल के रूप में दिखाई देंगी। उसी चीज़ को हमें समझना है। तो ये ये है वर्षण पाली। क्या है? और इस वर्षण पाली में शुक्रजनन नलिकाएं ऐसे पड़ी हैं, शुक्रजनन नलिकाएं ऐसे पड़ी हैं। ये एक तरफ से ब्लाइंड ट्यूब होती है बच्चों, एक तरफ से ब्लाइंड ट्यूब है ये, एक तरफ से बंद रहती है, एक तरफ से खुली रहती है, दोनों तरफ से खुली नहीं रहती, तो एक तरफ से ब्लाइंड ट्यूब। अब इसका कट सेक्शन अगर हम देखें तो इसका कट सेक्शन अगर हम निकाल के देखें तो ये कुछ ऐसी दिखाई देती है आपको। तो हम प्रॉपर डायग्राम बनाएं इसका। तो मान लो ये हमने एक शुक्रजनन नलिका से इसकी क्या दिखा रहे हैं, कट सेक्शन दिखा रहे हैं इसका। ऐसे आप जैसे एक और दिखा सकते हो, एक और दिखा सकते हो, तीन दिखानी है आपको, दिखा सकते हो, बाकी एक से भी समझा सकते हो आप, आपको समझाना एक से ही है। अब ये जो है शुक्रजनन नलिका, यहाँ पे अगर हम जो बात करेंगे तो इसकी हिस्टोलॉजी पढ़ेंगे हम। क्या पढ़ेंगे? हिस्टोलॉजी, औतिकी, उत्तकीय संरचना। हिस्टोलॉजी में क्या आता है? उत्तकीय संरचना। तो जो भी शुक्रजनन नलिका है ये बाहर से ट्यूनिका प्रोपीरिया द्वारा आवरित रहती है। शुक्रजनन नलिका, शुक्रजनन नलिका दो स्तरों द्वारा घिरी रहती है। बाहर का जो आवरण होता है वो होता है इसमें ट्यूनिका प्रोपीरिया। अंदर का जो आवरण होता है, इसके अंदर का जो आवरण होता है उसको आप कहते हो जनन उपकला। क्या कहते हो? जनन उपकला। तो बाहर जो आवरण है वो आप बता रहे हो कि ये है ट्यूनिका प्रोपीरिया हो गया। क्या हो गया? ट्यूनिका प्रोपीरिया हो गया। अंदर जो है वो जनन उपकला है, ये जनन उपकला है, ये जनन उपकला है। अब इस जनन उपकला में क्या होता है, दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। एक जो सेल होती है उसको आप घनाकार कोशिका कहते हो और दूसरी जो कोशिका होती है उसको आप स्तंभाकार कहते हो। यानी एक सेल की जो शेप है वो घनाकार होती है और दूसरी सेल की शेप जो होती है वो स्तंभाकार होती है। जो घनाकार कोशिकाएं होती हैं इनको आप शुक्राणु जनन कोशिका कहते हो और जो स्तंभाकार कोशिका होती है इसको आप, ये जो स्तंभाकार कोशिका होती है इसको आप सर्टोली कोशिका कहते हो। कौन सी कहते हो? तो कुछ सेल इसमें ऐसे छोटी होती हैं, कुछ लंबी होती हैं, कुछ छोटी होती हैं, कुछ लंबी होती हैं। ऐसे जो छोटी छोटी सेल होती है उनको आप क्या कहते हो? शुक्राणु जनन कोशिका। क्या कहते हो? जो छोटी छोटी सेल होती है उनको शुक्राणु जनन कोशिका, और जो बड़ी सेल होती है उसको आप कहते हो सर्टोली कोशिका। तो ये जो छोटी वाली सेल है ये हो गई आपकी शुक्राणु जनन, और ये जो बड़ी वाली है इसको आप कहोगे सर्टोली कोशिका। कौन सी? सर्टोली सेल्स। ये सर्टोली सेल्स हो गई। ठीक है, क्लियर बात। अब आपको इसके बारे में और बताना है, इसके बारे में आपको और बताना है। तो नेक्स्ट ही खोल लेते हैं। देखो ये जो दो सेल होती हैं, एक सेल है शुक्राणु जनन और एक है सर्टोली कोशिका। तो जो शुक्राणु जनन कोशिका है ना, ये शुक्राणु का निर्माण करती है, ये शुक्राणु बनाती है, शुक्राणु का निर्माण करती है। ठीक है, यानी ये कौन सी प्रक्रिया करती है? स्पर्मेटोजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस, जेनेसिस, जेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस, शुक्र जनन। स्पर्मेटोजेनेसिस का मतलब क्या होता है? ये शुक्र जनन की प्रक्रिया करती है जिससे शुक्राणुओं का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? और ये जो होती है, देखो शुक्राणु जो होते हैं ना, शुक्राणु ये एक प्रकार की सेल है, ये कुछ इस प्रकार के दिखाई देते हैं, ये एक प्रकार की सेल है, कोशिका है एक प्रकार। अब शुक्राणु को जीवित रहने के लिए एक प्रकार का पोषक माध्यम चाहिए और उस पोषक माध्यम को हम कहते हैं वीर्य या सीमन। अब ये पोषक माध्यम इसको लेट मिलेगा, थोड़ा बाद में मिलेगा, जब ये शुक्राशय के पास पहुंचेंगे। तो इस पहले इसकी सुरक्षा का, इस सुरक्षा की जो जिम्मेवारी है और इसको पोषण प्रदान करने की जो जिम्मेवारी है वो किसकी है? तो पहले यानी ये जब वीर्य के पास पहुंचा नहीं, वीर्य बना ही नहीं, तब तक इसकी जिम्मेवारी रहती है किसके पास? सर्टोली कोशिका। तो सीधा सा लॉजिक वाइज अगर हम बात करें तो आपको ये पता लग गया कि ये जो सर्टोली कोशिकाएं होती है ये शुक्राणुओं की सुरक्षा करती है और उनको पोषण प्रदान करती है। ठीक है, तो सर्टोली कोशिकाएं विकसित होते हुए शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करती है। एक तो ये पोषण करती है, आलंबन, सुरक्षा करना, ये सारा काम किस पे रहता है? सर्टोली कोशिका पर। किस पे रहता है? अब जैसे शुक्राणु जो होते हैं ना, शुक्राणु ये जब बन जाते हैं अंदर, यहाँ पे बनने के बाद सर्टोली कोशिका में ऐसे धसे रहते हैं, यानी इनका जो हेड पार्ट है वो सर्टोली कोशिका में धसा रहता है पोषण के लिए। ठीक है, तो ये सर्टोली कोशिका काम हो गया, यानी एक बना रहा है और एक पोषण दे रहा है। ये बोर्ड के व्यू से या फिर इस टॉपिक के अकॉर्डिंग अगर हम शुक्रजनन नलिकाओं की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और बहुत बार पूछे जाने वाला प्रश्न है ये कि सर्टोली कोशिका काम बताइए, सर्टोली कोशिकाएं कौन सी होती हैं। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप याद रखोगे, सर्टोली कोशिका। ठीक है, अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि सर्टोली कोशिका को किसी और नाम से भी बोल सकते हैं क्या? हाँ, सर्टोली कोशिका में कुछ नाम और होते हैं, जैसे आप इसको मदर सेल भी कह सकते हो। भाई मदर क्या करती है? बच्चे का पालन पोषण करती है ना, तो मदर सेल, नर्स सेल भी कह सकते हो आप इसको, सब टेंटाकुलर भी कहा जाता है इसको, सस टेंटाकुलर भी कहा जाता है इसको, इतने का इतने नाम है। इसके अलावा इन काम के अलावा मुख्य काम तो इसका पोषण प्रदान करना किसको, स्पर्म को। इसके अलावा ये और काम भी करती है। जैसे इसके और फंक्शन क्या है भाई, इसके और फंक्शन की अगर आप बात करो, सर्टोली कोशिका के और फंक्शन की अगर आप बात करो तो ये एफएसएच जो हार्मोन है इसको कंट्रोल करने के लिए इनहिबिन हार्मोन्स का भी रिलीज करती है, इनहिबिन हार्मोन को भी रिलीज करती है। यानी एफएसएच का कंट्रोल होना टाइम के अकॉर्डिंग। एफएसएच और एलएच महिलाओं में नहीं पुरुषों में भी पाए जाते हैं, ध्यान रखना, ऐसे नहीं कि उन्हीं में पाए जाते हैं, तो उनका कंट्रोल करना टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है। दूसरा एक काम इसका ये हो गया, एक यहाँ पे लिख दिया मैंने। और ये क्षतिग्रस्त शुक्राणुओं को निपटान करती है, उनका भक्षण करती है, बाहर निकालने का कार्य करती है। तो ये भी लिख सकते हो आप, क्षतिग्रस्त शुक्राणुओं का निपटान करती है, ठिकाने लगाती है उनको, ठीक है। और आप बता सकते हो कि ये शुक्राणु पूर्वी के अतिरिक्त कोशिका द्रव्य का विघटन करती है। शुक्राणु पूर्वी के एक्स्ट्रा जो फ्लूइड है उसको डाइजेस्ट करने का काम भी करती है। अभी के लिए आपका ये प्रश्न है कि सर ये शुक्राणु पूर्वी नई चीज़ क्या होगी, तो शुक्राणु पूर्वी एक वो सेल होती है जिसके परिवर्धन के बाद शुक्राणु बनते हैं, यानी शुक्राणु से पहले की जो स्टेज होती है उसको शुक्राणु पूर्वी कहा जाता है। यानी शुक्राणु पूर्वी से क्या बनता है, शुक्राणु। तो जब ये शुक्राणु पूर्वी से शुक्राणु बन रहा है उसी टाइम पर ये सर्टोली कोशिकाएं जो होती हैं इनका जो अतिरिक्त द्रव फ्लूइड है उसको डाइजेस्ट करने का काम भी करती है। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, सर्टोली कोशिका के कार्य लिखिए, ठीक है। नोट्स में मेंशन करके आपको दे दिया जाएगा, जो नोट्स आपको रेफर किए जाएंगे। अदरवाइज आप यहाँ पे नोट कर रहे हो तो इस चीज़ को भी अच्छे से जानो कि सर्टोली कोशिकाएं क्या काम करती हैं, ठीक है। तो शुक्राणु जनन कोशिकाएं क्या करती हैं, शुक्रजनन की प्रक्रिया द्वारा शुक्राणु का निर्माण करती है। और सर्टोली कोशिकाएं क्या करती हैं, विकसित होते हुए शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करती है। क्या करती है, क्लियर, ठीक है। अगर यहाँ देखिए हमारा एक टॉपिक क्लियर हो जाता है भैया, ये वाला टॉपिक जितने उतने उतने बेटर है, ज़रूरी नहीं आज ही हो सारे, आप पे लोड नहीं है, एक दो तीन जितने हो जाते हैं, आपका एक टॉपिक क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई आप। अब हम बात करते हैं एपिडिडाइमस की, यानी अधिवृषण की। अधिवृषण क्या है, देखो हम जब वृषण की स्ट्रक्चर बनाते हैं तो वृषण की स्ट्रक्चर के ऊपर ऐसे एक कोमा लाइक स्ट्रक्चर होती है। जैसे ये वृषण है, इसके ऊपर ये जो अत्यधिक कुंडलित होती है, जो अत्यधिक कुंडलित होती है ऐसे, और फिर यहाँ पर ये शुक्रवाहिनी में आकर खुल जाती है। किस में आके खुल जाती है? शुक्रवाहिनी में। जो पहले वाला जो डायग्राम था ना अपना पिछली क्लास में, उसमें आप देख लेना शुक्रवाहिनी अधिवर्षण के बाद होती है। तो आप बता रहे हो कि ये छह मीटर लंबी, कितनी? छह मीटर लंबी, पतली, चपटी, अत्यधिक कुंडलित और ऐसे कोमा लाइक स्ट्रक्चर है ये। कैसी है? कोमानुमा, अत्यधिक छह मीटर लॉन्ग। छह मीटर बहुत होता है। छह मीटर का मतलब आप समझ गए, अट्ठारह से बीस फुट। अब इतनी बड़ी अधिवर्षण होती है अट्ठारह से बीस फुट की, तो इसको बहुत ज़्यादा क्या रहना पड़ता है, कुंडलित होना पड़ता है। ठीक है, जो हर्निया वगैरह के केस होते हैं ना, तो उनमें ये भी खुलकर बाहर निकल जाती है कभी-कभी, तो भी दिक्कत होती है। यानी छः मीटर लंबी, पतली, चपटी, अत्यधिक कुंडलित तथा कोमानुमा, कोमा लगाते हो ना आप, कोमा जैसी स्ट्रक्चर होती है। इसके तीन भाग होते हैं। एक ये होता है शीर्ष अधिवर्षण, एक ये होता है मध्य अधिवर्षण, और एक यहाँ होता है पुच्छक अधिवर्षण या पुच्छ अधिवर्षण। तीन भाग होते हैं इसके, शीर्ष अधिवर्षण, मध्य अधिवर्षण और पुच्छक अधिवर्षण। आप इनमें थोड़ी थोड़ी बात बोल दो, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं बोलनी। शीर्ष अधिवर्षण यह वृषण के ऊपर टिका हुआ भाग होता है तथा अपवाही नलिकाएं, किसकी? वृषण जालक का हमने कल पढ़ा था और उससे अपवाही नलिकाएं निकलती है ना बारह से बीस, वो इसी में आके खुलती हैं, बस इतना बोल दो आप। मध्य अधिवर्षण यह वृषण की पश्च सतह तक फैला रहता है पीछे तक। पुच्छ अधिवर्षण यह वृषण का अधिवर्षण का अंतिम भाग होता है तथा शुक्रवाहिनी में आकर खुल जाता है। किस में आकर खुल जाता है? ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इन शीर्ष अधिवर्षण क्या होता है, मध्य अधिवर्षण क्या होता है, पुच्छ अधिवर्षण क्या होता है। बहुत बार जो प्रश्न आता है अधिवर्षण से, वो इसके फंक्शन पूछे जाते हैं, कार्य। और आपको मुख्य रूप से कितने भी कार्य हो, आपको दो कार्य याद रख लो, आपके एनसीईआरटी ने जो मेंशन कर रखे हैं। नंबर एक, शुक्राणु का क्रियात्मक परिपक्वन करता है। शुक्राणु का क्रियात्मक परिपक्वन करना, और दूसरा फंक्शन अस्थायी संग्रह करना। दो काम करता है, एक तो शुक्राणुओं का क्रियात्मक परिपक्वन करना, एक उनका अस्थायी संग्रह करना, यानी उनको रोक के रखता है बहुत कम टाइम के लिए, ऐसे नहीं उनको परमानेंटली खुद के पास ही रोक लेता है। क्योंकि शुक्राणुओं की अगर हम बात करें तो इनकी डेस्टिनी जो डेस्टिनी है वो बहुत आगे तक होती है, तो इनको थोड़ी देर के लिए संग्रहित करता है, ठीक है। क्रियात्मक परिपक्वन यानी उनको वो पावर देता है जिससे आगे मूव कर जाएं, एक तरीके से उनका फंक्शनल काम सुधारता है, ठीक है। फंक्शनल काम उनको बना के देता है ताकि आगे आसानी से गति करते रहें, इनको दिक्कत नहीं आए। तो दो काम करके देता है, कौन कौन से? एक तो करके देता है अस्थायी संग्रह और एक शुक्राणु का क्रियात्मक परिपक्वन। ठीक है भाई, आई बात समझ में? हो गया। तो भाई आपका दूसरा जो टॉपिक है वो भी कंप्लीट होता है, दो टॉपिक कंप्लीट कर दिया आपके भी, आपका सेमनीफेरस ट्यूबल्स वाला भी हो गया, अधिवर्षण वाला भी हो गया। अब वास डिफरेंस की बात है, यानी शुक्रवाहिनी की बात करते हैं। देखो समझ में आई बात इतनी। नेक्स्ट हम बात करते हैं वास डिफरेंस की। इसको आप समझ रहे हो तो इससे पहले मैं एक डायग्राम बना के देता हूं आपको, ताकि ये बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाए। आप चाहो तो नर जनन तंत्र में ये वाला डायग्राम बना सकते हो या बुक वाला, जो आपको इजी लगे वो, जो आपको अच्छा लगे वो, ठीक है। यहाँ पर अगर आप इसको देखते हो तो देखो ये है यूरेटर, मूत्रवाहिनी। क्या है ये?
ये है मूत्राशय, क्या है ये है सिसन, और ये सिसन मुंड, सिसन मुंड, और ये है वृषण कोश, और ये है वृषण, और ये है अधिवृषण, और ये है शुक्र वाहिनी। अब दोनों तरफ बना सकते हो आप, इधर भी ऐसा कैसा बना सकते हो। समझाने के लिए मैंने एक तरफ से ही लिया है और एक तरफ से ही समझाया जाता है। अब यहां देखोगे आप किसकी बात कर रहे हो, आप बात कर रहे हो शुक्रवाहिनी की। किसकी बात कर रहे हो आप? शुक्रवाहिनी की बात कर रहे हो। देखो शुक्रवाहिनी में आप क्या बात करोगे, शुक्रवाहिनी पुरुषों में जो शुक्रवाहिनी, अच्छा फीमेल में नहीं पाई जाती है शुक्रवाहिनी, ध्यान रखना, सेम सा वर्ड लगे और आप लिखते हो तो गलत हो जाता है। एक जोड़ी शुक्रवाहिनी पाई जाती है। कितनी? एक जोड़ी, ठीक है। अब शुक्रवाहिनी जो होती है वो कहाँ से स्टार्ट होती है? जो अधिवृषण है इसके पिछले भाग से स्टार्ट होती है। इतना जो सिस्टम है ये उदर गुहा के बाहर होता है और फिर अंदर ये उदर गुहा के अंदर होता है। ये जो सिस्टम है, ये जो तंत्र है वो शो हो जाता है, दिखाई देता है, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये बाहर से दिखाई नहीं देती। तो यहाँ पर क्या होता है कि शुक्रवाहिनी अधिवृषण, पुच्छक अधिवृषण से निकलकर उदर गुहा में प्रवेश कर जाती है। ये उदर गुहा में प्रवेश कर रही है। किस में प्रवेश कर रही है? उदर गुहा में प्रवेश कर रही है। उदर गुहा में प्रवेश करके अंदर जाके अपनी ओर की मूत्रवाहिनी, यानी इस शुक्रवाहिनी की मूत्रवाहिनी ये है और इधर आप लगाओगे तो इस शुक्रवाहिनी की मूत्रवाहिनी ये हो जाएगी। तो अपनी ओर की मूत्रवाहिनी पर आगे से जाके हुक करती है, ऐसे आगे से जाके हुक करती है, पीछे से नहीं करती, आगे से जाके हुक करती है, आगे से जाके हुक करती है और हुक करके नीचे आ जाती है यहाँ पे ऐसे।
ऐसे नीचे आ जाती है और नीचे आके यहाँ पे फूली हुई संरचना बना लेती है, ऐसे ऐसे फूल जाती है। क्या कहा मैंने? मैंने कहा पुच्छक अधिवर्षण से निकलकर उदर गुहा में प्रवेश करती है। उदर गुहा में प्रवेश करके अपनी ओर की मूत्र वाहिनी पर आगे से कुंडलित होती है, आगे से हुक करती है, अपनी ओर की मूत्र वाहिनी पर आगे से हुक करती है, ठीक है। और हुक करने के बाद पीछे से निकल के और मूत्राशय के तल के पास आके एक फूली हुई संरचना बना लेती है। इस फूली हुई संरचना को आप कहते हो एम्पुला। याद रहे, क्या कहते हो? एम्पुला। अब एम्पुला और यहां पर होता है जस्ट इसके पास ये होता है शुक्राशय। शुक्राशय भी एक जोड़ी होता है, एक शुक्राशय इधर होता है, एक शुक्राशय उधर होता है। तो शुक्राशय से आने वाली छोटी वाहिनी इस एम्पुला के साथ मिल जाती है और मिलकर सम्मिलित रूप से इसको हम कहेंगे स्खलन वाहिनी। क्या कहेंगे? स्खलन वाहिनी। और ये स्खलन वाहिनी अब आगे आके यहाँ पर होती है प्रोस्टेट ग्लैंड। कौन सी ग्लैंड होती है? Prostate gland. तो प्रोस्टेट ग्लैंड में आके खुल जाती है और इधर से ये स्खलन वाहिनी आ जाती है और इधर से ये स्खलन वाहिनी आ जाती है, प्रोस्टेट ग्लैंड में आके खुल जाती है। प्रोस्टेट ग्लैंड जो होती है जस्ट मूत्राशय के नीचे होती है। कहाँ पे होती है? मूत्राशय के नीचे होती है, ठीक है। और ध्यान रहे ये जो मूत्रवाहिनी है ना, ये मूत्रवाहिनी आपको पता होना चाहिए कहाँ से चल के आ रही है? किडनी से निकल के आ रही है। कहाँ से निकल के आ रही है? किडनी से आ रही है। तो सारा सिस्टम जुड़ा हुआ ही तो है। अब ये जो प्रोस्टेट ग्लैंड यहाँ पर आ गई, इसके जस्ट नीचे यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर एक ग्रंथि और होती है, एक जोड़ी, जिसको हम कहते हैं काउपर ग्रंथि। कौन सी? काउपर ग्रंथि या बल्बो यूरिथ्रल ग्रंथि। या तो काउपर ग्रंथि कहो या आप इसको नाम लिख लेना, जगह नहीं है, काउपर ग्रंथि या बल्बो यूरिथ्रल ग्रंथि। कौन सी? काउपर ग्रंथि या बल्बो यूरिथ्रल ग्रंथि, ठीक है। ये काउपर ग्रंथि हो गई। अब काउपर ग्रंथि, अच्छा ग्रंथियों के काम हम बाद में पढ़ेंगे, हम तो सिर्फ किसकी बात कर रहे हैं? शुक्रवाहिनी की। शुक्रवाहिनी में आगे और जानेंगे हम। इसकी जो आंतरिक शुक्रवाहिनी जो होती है ना, आंतरिक रूप से स्तंभी उपकला की बनी होती है। कैसी? स्तंभी उपकला की बनी रहती है, ऐसे ऐसे। और यहाँ पे कुछ ग्रंथियां भी होती हैं जो जो सिक्रेट करती हैं, उसके कारण इसकी गुहा नम बनी रहती है। और शुक्रवाहिनी में तरंगीय गति भी होती है, जिसके कारण शुक्राणु आगे मूव करते हैं। ये बात आपको शुक्रवाहिनी में और बतानी है, ठीक है।
यहीं पे आपकी स्खलन वाहिनी भी हो गई, स्खलन वाहिनी का भी यहीं पे कंप्लीट हो गया। यानी स्खलन वाहिनी आपसे पूछ ले तो आप क्या बताओगे कि शुक्र वाहिनी मूत्र वाहिनी पर आगे से कुंडलित होकर मूत्राशय के तल पे पहुंचकर एक फूली हुई संरचना बनाती है, इसे हम कहते हैं एम्पुला। एम्पुला के जस्ट पास होता है शुक्राशय। शुक्राशय से आने वाली छोटी नली एम्पुला के साथ मिल जाती है। सम्मिलित रूप से अब इस स्ट्रक्चर को हम कहेंगे स्खलन वाहिनी। क्या कहेंगे? स्खलन वाहिनी, ठीक है। और स्खलन वाहिनी किस में आके खुल जाती है? प्रोस्टेट ग्लैंड में। और बाकी जाना इसको इसी मार्ग में होता है, मूत्र मार्ग में। अब ये यहां से लेके यहां तक मूत्र मार्ग ही होता है। आपको एक बात पता होनी चाहिए कि पुरुषों के अंदर मूत्र मार्ग और वीर्य मार्ग एक ही है। महिलाओं में मूत्र मार्ग अलग से होता है स्त्रियों में, लेकिन पुरुषों में एक ही रास्ता होता है, मूत्र का भी और उसी रास्ते से वीर्य भी आता है, एक ही रास्ता होता है, कंबाइंड होता है, अलग अलग नहीं होते। यह आपको बात पता होनी चाहिए। पुरुषों में जो मूत्र मार्ग है वो एक ही होता है, कंबाइंड होता है। इसी रास्ते से मूत्र आता है, इसमें देखो मूत्र रहेगा, इसी रास्ते से आता है, और यहाँ पे क्या बन रहा है? वीर्य बन रहा है, इसी रास्ते से वीर्य आता है। कंबाइंड रास्ता है, एक ही रास्ता होता है। जबकि स्त्रियों में ऐसा नहीं होता, इनमें मूत्र छिद्र और जनन छिद्र दोनों अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो जब हम फीमेल के पार्ट पढ़ेंगे तो आप इनमें अच्छे से क्लियर कर लेना कि इनमें मूत्र छिद्र और जनन छिद्र की लोकेशन कौन सी होती है, फिर डायग्राम समझ लेंगे हम। अब आप बता रहे हो मूत्र मार्ग जो होता है वो कितना लंबा होता है। देखो मूत्र मार्ग की अगर हम बात करें तो मूत्र मार्ग पुरुषों में 20 सेंटीमीटर लंबा होता है भाई, काफ़ी होती है लंबाई 20 सेंटीमीटर। और मूत्र मार्ग के तीन भाग होते हैं, ये आपके एनसीईआरटी में नहीं दे रखी है, मैं आपको बता रहा हूँ। एक भाग तो यहाँ से यहाँ तक होता है, इसको कहते हैं प्रोस्टेटिक भाग। कौन सा भाग? एक भाग यहाँ से यहाँ तक होता है, इसको कहते हैं झिल्लीय भाग, झिल्लीय मेम्ब्रेनस, झिल्लीय भाग। और एक भाग यहाँ से यहाँ तक होता है, इसको कहेंगे शिश्नी भाग। तीन भाग हो गए, प्रोस्टेटिक भाग, झिल्लीय भाग, शिश्नी भाग, तीन भाग होते हैं, ठीक है। आई बात समझ में यहाँ तक। अब ये जो काउपर ग्लैंड होती है ना, इसका रोल मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन काउपर ग्लैंड जो है इसका रोल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। ये क्या करती है कि एक ही रास्ते से मूत्र आना और एक ही रास्ते से वीर्य आना, इस चीज़ को संभाल के रखती है। यानी मूत्र जो है अगर वीर्य में मिल जाएगा तो जो वीर्य है उसमें सारे शुक्राणु नष्ट हो जाएंगे, क्योंकि मूत्र होता है एसिडिक, यूरिक एसिड पाया जाता है ना, और उसमें वो सेल ही एक शुक्राणु तो आया, सारे शुक्राणु डिफ्यूज हो जाएंगे, मर जाएंगे। तो इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो आपका ये वास डिफरेंस वाला भी हो गया, इजाकुलेटरी डक्ट वाला भी हो गया, यूरिथ्रा वाला भी हो गया। अब बचा आपका एक पार्ट सिसन, ठीक है। इस सिसन वाले पार्ट को हम कंप्लीट करेंगे अब, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, क्योंकि ज़्यादा बर्डन मैं बढ़ाना नहीं चाहता। बाकी का नेक्स्ट क्लास में सीसन का अलग से रहेगा, डायग्राम वगैरह बना के हम वापस इसको क्लियर करेंगे। Okay, thank you so much.